आज हम हैं पटाया में और यह जो बीच आप देख रहे हैं यह है पटाया का जुविनियल बीच आज हमें यहां से बैंक आग जाना है जो कि यहां से लगबग डेर सो किलोमेटर की तूरी पर है वैसे तो बैंक आग से पटाया जाने के लिए तीन साधन है एक है लोटो जो की एक बस की तरह दिखता है दूसरा ट्रेन और तीसरा फ्लाइट अगर हम किराय की बात करें तो जो लोटो है उसका जो किराया लगता है भारती करेंशी में लगबग 350 रुपए और अगर हम ट्रेन की बात करें तो ट्रेन का जो किराया लगता है वो 270 रुपए भारती करेंशी में जो कि ट्रेन यहां की छोटी लाइन की ट्रेन होती है तीसरा हुआ फ्लाइट का किडाया जो कि 4,000 से लेके 10,000 तक भारती करेंशी में आपको मिल जाएगा अब हमें डूड़ना था पताया में बस स्टेशन जो कि यहां से लगभग 2-3 किलोमीटर की दूरी पर बस स्टेशन पर जाने के बाद पता चला कि यहां से बैंका के लिए कोई बस नहीं है और जो भी बस है वह सीधे बैंका की एरपोर्ट पर लिखर जाएगी यहां से डेर से दो क्लिम्टर की दूरी पर हमें लोटो मिल जाएगा यह जो सहर में बस स्टेशन था यह बता रही है कि इनका बस सिफ चलता है सुवर्ण भूम एरपोर्ट के लिए और वह कहीं पे भी नहीं जाता है बैंकाक में लोटो की तालास में अमिधर उधर बटक रहे थे लेकिन हमें कहीं लोटो नहीं दिख रहा था यहां पे जो हमें सबसे बड़ी समस्या हो रहे थी यहां की भासा से हिंदी और इंगलिसी नहीं आता नहीं था और थाई भासा हम समझ नहीं पाते थे तब ही हमारी मुलाकात इस देवी स्वरूप महिला से होती है जो की हमारी बहुत मदद करती है जब इस महिला से हम गूगल ट्रांसलेट करके बात करते हैं तो यह हमारी पीड़ा को समझ जाती है और अपने मोटर बाइक पर हमें लिफ्ट देकर हमें लोटो तक पहुंचा देती है अगर वीडियो आप यहां तक देख रहे हैं इस महिला के लिए एक लाइक तो बनता है अगर यह महतरमा नहीं रही होती तो साइद मेरा बस चूट जाता इनका बहुत-बहुत मैं दन्यवाद करता हूं कि सही समय पे लाकि मुझे बस तक छोड़ दी थैंको सब खुन खा फिर क्या था हम इस लोटो वाले को सारे 300 रुपए भारती मुत्रा देते हैं और आगे वाले सीट को कबजा कर लेते हैं आगे वाले सीट का कबजा इसलिए करते हैं क्योंकि यहां के रोट का नजारा आपको दिखाना था और साम होते होते हम बहुत जाते हैं स्वंबलों जो कि बैंकार्ट से लगबक 30 किलमिटर पहले ही था झाल